दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite English learning channel scholar English पर। मेरा नाम है Dipika Kumavat और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए english सब्जेक्ट टीच करती हूँ। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Hindu editorial का वोकैब एनालिसिस। आशा करती हूँ कि आप इन सेशंस के साथ रेगुलरली जुड़ रहे हैं और इनका बेनिफिट भी उठा रहे हैं, क्योंकि इन सेशंस का मकसद है आपकी वोकैब पावर को और ज़्यादा इन्हेंस करना। और ये जो वोकैब सेशंस है ये बैंक, एसएससी, रेलवे, यूपीएससी या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इक्वली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए और ज़्यादा देर ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे वोकैब शो की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा सबसे पहला वर्ड कौन सा है। तो हमारा सबसे पहला वर्ड है एनफोर्स। एनफोर्स का मतलब होता है लागू करना, कोई लॉ या फिर कोई रूल जो है वो लागू करना, उसे कहा जाता है एनफोर्स। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है इम्पोज या फिर इम्प्लीमेंट, यानी कि लागू करना, बाध्य करना। कोई चीज़ जो है वो कोई रूल हो सकता है, कोई लॉ हो सकता है, उसे कंपलसरी कर देना फॉलो करने के लिए, उसे कहा जाता है इम्पोज या फिर इम्प्लीमेंट। अब एग्जाम्पल की हेल्प से देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है the management enforce the installation of hand sanitizers in malls, यानी कि मैनेजर ने जो है वो मॉल में हैंड सैनिटाइज़र लगाने को लागू किया, कंपलसरी कर दिया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो इन्फोर्स इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। Then इसी के साथ आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है रिजॉइंडर। रिजॉइंडर का मतलब होता है जवाब या फिर उत्तर। किसी अन्य व्यक्ति द्वारा लगाए गए आरोप के प्रति कड़ा जवाब देना, उसे कहा जाता है रिजॉइंडर। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है रिस्पॉन्स या फिर काउंटर, यानी कि जवाब देना, उत्तर देना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है the advocate prepared a strong rejoinder to the accusation, यानी कि वकील ने आरोप का कड़ा जवाब तैयार किया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो रिजॉइंडर इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ आगे जाएंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है विलफुल। विलफुल का मतलब होता है जानबूझकर, यानी किसी को नुकसान पहुंचाने की मंशा रखकर कोई काम जानबूझकर करना, उसे कहा जाता है विलफुल। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडवर्ब है। सिनोनिम इसका होता है डेलिबरेटली। डेलिबरेटली का मतलब होता है इच्छापूर्वक कोई काम करना या फिर जानबूझकर कोई काम करना, पता होते हुए कोई काम करना, उसे कहा जाता है डेलिबरेटली, जो कि हमारे विलफुल का सिनोनिम है। For example, John wilfully damage his neighbour's window, यानी कि जॉन ने जो है वो जानबूझकर अपने पड़ोसी की खिड़की को जो है वो डैमेज कर दिया, तोड़ दिया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो विलफुल इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। Then इसी के साथ आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और देखते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है।
तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है थ्रैश आउट। थ्रैश आउट का मतलब होता है गहराई में चर्चा करना, किसी चीज़ के बारे में जो है वो बहुत ही ज़्यादा डीप डिस्कशन करना ताकि उसका कोई सोल्यूशन निकाला जा सके। उस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो थ्रैश आउट का यूज़ करते हैं। और ये हमारे पास फ्रेजल वर्ब है। सिनोनिम इसका होता है रिजॉल्व। रिजॉल्व का मतलब होता है कोई चीज़ सुलझाना। अब एग्जाम्पल की हेल्प से देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है the two partners need to thrash out their differences, यानी कि दोनों पार्टनर्स को अपने मतभेदों को चर्चा करके सुलझाने की ज़रूरत थी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो थ्रैश आउट इस फ्रेजल वर्ब का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और, जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है विशिएट। विशिएट का मतलब होता है ख़राब करना, कोई चीज़ बिगाड़ना या फिर प्रदूषित हो जाना। इन सारे कॉन्टेक्स्ट में जो है वो विशिएट इस वर्ड का यूज़ हो सकता है। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है स्पॉइल या फिर कंटेमिनेट। स्पॉइल का मतलब होता है कोई चीज़ ख़राब कर देना, बिगाड़ देना। कंटेमिनेट का मतलब होता है कोई चीज़ दूषित हो जाना, प्रदूषित हो जाना। अब एग्जाम्पल की हेल्प से देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है the gaseous fumes in the kitchen vitiated the air, यानी कि गैस की धुएँ से किचन सारा दूषित हो गया था, धुएँ से भर गया था, ख़राब हो गया था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो विशिएट इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ आगे जाएंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है ब्लिप। ब्लिप का मतलब होता है समस्या, टेम्पररी प्रॉब्लम। जो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बड़ी ना हो, जिसे आसानी से सुलझाया जा सके, ऐसी प्रॉब्लम्स को कहा जाता है ब्लिप। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है ग्लिच। ग्लिच का भी मतलब होता है समस्या, temporary problem. For example, she was experiencing blip in the power supply at home, यानी कि वह घर में पावर सप्लाई से होने वाली प्रॉब्लम को फेस कर रही थी, एक्सपीरियंस कर रही थी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ब्लिप इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ आगे जाएंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है बुलडोज़। बुलडोज़ का मतलब होता है बलपूर्वक जीतना, किसी के साथ फोर्सफुली डील करके, कम्पीट करके जीत हासिल कर लेना, उसे कहा जाता है बुलडोज़। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है कॉन्कर्ड। कॉन्कर्ड का मतलब होता है जीतना, जीत हासिल करना। अब एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है the new restaurant bulldoze its competition with its good customer service, यानी कि नए रेस्टोरेंट ने अपने प्रतिस्पर्धी को अच्छी कस्टमर सर्विस दे के बलपूर्वक जीत लिया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो बुलडोज़ इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ आगे जाएंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है।
तो हमारा वर्ड है माउंट। माउंट का मतलब होता है बढ़ता हुआ, यानी कि कोई चीज़ जो है वो लगातार बढ़ते जाना, उसे कहा जाएगा माउंट। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है इंक्रीज या फिर एस्केलेट, यानी कि कोई चीज़ जो है वो बढ़ते जाना, उसमें बढ़ोतरी होते जाना। इन दो कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो इंक्रीज और एस्केलेट का यूज़ कर सकते हैं, जो कि हमारे माउंट का सिनोनिम है। अब एग्जाम्पल देखा जाए तो एग्जाम्पल है there was mounting disagreements between two colleagues, यानी कि दो सहकर्मियों के बीच, दो कोलीग्स के बीच जो है वो मतभेद बढ़ते जा रहा था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो माउंट इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं अलग-अलग सेंटेंसेस में। तो चलिए इसी के साथ आगे जाएंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो हमारा इसके बाद अगला वर्ड है डीप डाइव। डीप डाइव का मतलब होता है गहरा अध्ययन, यानी कि किसी चीज़ की डीप स्टडी करना, उसकी गहराई में उतरना, उसकी बारीक बारीक चीज़ों को समझना, उसे कहा जाता है डीप डाइव। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है कॉम्प्रहेंसिव, यानी कि किसी चीज़ की गहरी स्टडी करना, गहरा अध्ययन करना। अब एग्जाम्पल देखें तो एग्जाम्पल इसका है the scientist conducted a deep dive study of marine ecosystems, यानी कि वैज्ञानिक ने समुद्री परिस्थिति तंत्र का गहरा अध्ययन किया, यानी कि मरीन इकोसिस्टम का बहुत ही ज़्यादा डीप उस उन्होंने स्टडी की। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो डीप डाइव इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे आज के हमारे लास्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा लास्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा वर्ड है रोल। रोल का मतलब होता है उथल-पुथल या फिर कोई चीज़ बर्बादी की ओर जाना, उसे कहा जाता है रोल। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है टर्मोइल या फिर टर्ब्यूलेंस, यानी कि बर्बादी होना, तहस नहस होना, बहुत ज़्यादा जो है अफरा तफरी होना। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो टर्मोइल या फिर टर्ब्यूलेंस इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। अब एग्जाम्पल देखें तो एग्जाम्पल इसका है the state is rolling in a volcanic eruption, यानी कि जो राज्य है, जो स्टेट है, वो ज्वालामुखी की उथल पुथल से ग्रसित था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो रोल इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. Till then keep learning. Thank you.